लग्जरी और सौंदर्य के मालिक शुक्र किन राशियों पर सदैव रहती है शुक्र की कृपा? किन की जिंदगी से शुक्र गरीबी मिटाते हैं? शुक्र के वरदान से किन को मिलती है लग्जरी? देखिए सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ KAVITA RANA। मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी। Dharm Gyan के सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
इस बार हम आप लोगों के लिए एक दिलचस्प भी टॉपिक लेकर आए हैं। टॉपिक है शुक्र से संबंधित। जी हाँ, शुक्र जो कि देखिए ज्योतिष के नज़रिए से देखा जाए तो शुक्र को आपके सौंदर्य, कला, वैभवता, आपके भोग विलास और आपके सुख समृद्धि और खासकर आपकी लग्जरी से जोड़ा गया है। और कहते हैं कि शुक्र की कृपा से ही व्यक्ति भौतिक सुख साधनों का भोग कर पाता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि हर कोई चाहता है कि भाई उसकी कुंडली में, उसके जीवन में शुक्र हमेशा बलवान रहे, लेकिन आज हम मयंक शर्मा जी से ये जानने की कोशिश करेंगे कि ज्योतिष में वो कौन सी तीन Rashiya ऐसी बताई गई हैं जिन्हें, जिनके लिए शुक्र हमेशा एक वरदान रूप में साबित हुए हैं, जिनकी तिजोरी को शुक्र कभी खाली नहीं होने देते, या फिर यूं कहें कि वो तीन चुनिंदा ऐसी Rashiya हैं जो जिंदगी भर शुक्र के प्रभाव में हमेशा माला माल ही बनी रहती है। और वो तीन चुनिंदा भाग्यशाली राशि कौन सी है और किस प्रकार से शुक्र इन्हें कभी भी पैसे धन धान्य की कमी नहीं होने देते, क्यों नहीं होने देते, शुक्र का इन तीन चुनिंदा राशियों से ऐसा क्या गहरा कनेक्शन है जो अन्य राशियों की तुलना में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर या फिर कहें कि स्ट्रांग हो जाता है, इसी पर चर्चा करते हैं मयंक जी से।
जी
तो मयंक जी, सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूँगी, क्या ऐसा पॉसिबल है कि कुछ ऐसी पर्टिकुलर Rashiya होती हैं जो शुक्र की फेवरेट कहलाई जाती हैं?
बिल्कुल, देखिए जैसे हर ग्रह के एक स्वामी होते हैं, जैसे अब मेष राशि देखिए, उनके स्वामी मंगल हैं, तो इसी तरह बारह राशियों के स्वामी हैं।
हम्म।
कुछ Rashiya हैं जिनके दो दो स्वामी होते हैं, जैसे कि मिथुन राशि, कन्या राशि दोनों के बुध हैं, और धनु और मीन इन दोनों के आपके बृहस्पति रहते हैं।
जी।
ऐसे कुंभ और मकर के शनिदेव रहते हैं। तो दर्शकों, इसी तरीके से ही कुछ Rashiya मतलब ऐसी होती हैं जिनमें अगर शुक्र बैठे हैं आपकी कुंडली में तो बड़ा जबरदस्त राजयोग बनाते हैं, और अगर ये केंद्र त्रिकोण में बैठे हैं तो पंच महापुरुष राजयोग बनाते हैं। लेकिन अगर कुंडली के किसी भी भाव में बैठे हैं इन ये तीन राशियों में शुक्र, तो समझ लीजिए कि आपको शुक्र से संबंधित सभी चीजों की कोई कमी नहीं रहेगी।
जी।
लेकिन अगर ये केंद्र त्रिकोण में बैठ गए इन राशियों में, इन तीन राशियों में शुक्र, तो आप ये समझिए कि पंच महापुरुष राजों का निर्माण होगा। ऐसे व्यक्ति महाधनी होते हैं, ऐश्वर्यशाली होते हैं, वैभवशाली होते हैं, सुख समृद्धि, भोग विलासता की, धन धान्य की, संतान की, उत्तम वैवाहिक सुख की कभी भी कमी नहीं रहती है। तो शुक्र इन सब चीज़ों के कारक भी हैं। और अक्सर देखा गया है कि जिनके शुक्र केंद्र त्रिकोण में होते हैं तो वो लोग जो है अपने जीवन को बहुत ज़्यादा मतलब कि विलासतापूर्ण तरीके से जीना पसंद करते हैं।
जी।
शुक्र के बारे में कहा गया है कि अगर ये केंद्र में आ जाए, यानी केंद्र का भाव कुंडली में कौन सा होता है? पहला भाव, चौथा भाव, सातवां और दसवां भाव, इस भाव को हम केंद्र कहते हैं। और त्रिकोण भाव होता है पंचम भाव और नवम भाव। जो लोग ज्योतिष की नॉलेज रखते हैं वो लोग इसको समझ सकते हैं कि अगर इन भावों में शुक्र बैठ जाए और इन तीन राशियों में किसी भी एक राशि में, तो ये समझ लीजिए कि आपको जीवन में तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता।
जी।
एग्जाम्पल के फोर, या तो आपका जन्म किसी अमीर परिवार के घर में होता है, अगर आप किसी गरीब घर में भी जन्म लेंगे तो अपने भाग्य बल से वहां पर प्रोस्पेरिटी को फैला देंगे, उस घर में अमीरी आ जाएगी, धन धान्य सुख समृद्धि की कोई कमी नहीं रहेगी। तो ये होता है शुक्र का प्रभाव, क्योंकि शुक्र एक ऐसा अकेला ग्रह है कविता जिसको कहा गया है कि अगर आपकी कुंडली में बुध मजबूत है, शनि मजबूत है, सूर्य मजबूत है, अगर शुक्र वीक है तो सब कुछ होते हुए भी आप उन संसाधनों का उपभोग नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
यानी भोग जो है आपके नसीब में शुक्र ही तय करता है।
बिल्कुल। तो आइए वो तीन चुनिंदा Rashiya कौन सी है जिन्हें आप शुक्रदेव की फेवरेट राशि भी कह सकते हैं, या फिर यूं कहें कि इन तीन राशियों को शुक्र कभी किसी दिक्कत में नहीं आने देते, खासकर आर्थिक तौर पर। तो मयंक जी, मैं और क्यों ये भी जानना चाहूंगी, पहले नंबर वो पहली राशि कौन सी है?
देखिए, पहली राशि वृषभ राशि, जिसके स्वामी ही शुक्र है।
हम्म। हम्म।
अगर आपकी जन्म पत्रिका में शुक्र जो है वृषभ राशि में बैठे हैं तो ये समझ लीजिए कि आपको मालव्य नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाते हैं।
जी।
लेकिन ये राजयोग तब प्रभावी होता है जब ये केंद्र त्रिकोण में बनता है, जो भी आपको समझाया है, यानी कि केंद्र एक, चार, सात, दस और त्रिकोण पांच और नौ, इन भावों में अगर शुक्र आपके वृषभ राशि में बैठे हैं तो निश्चित रूप से धनाढ्य योग बनाते हैं।
हम्म।
सुख संपत्ति बड़ी जबरदस्त रहती है, काम कारोबार बहुत अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे व्यापारी होते हैं, बहुत अच्छे कलाकार होते हैं, बहुत अच्छे पत्रकार होते हैं या उच्च कोटि के व्यापारी होते हैं। तो अगर वृषभ राशि में आपकी कुंडली में शुक्र बैठा है तो ये समझ लीजिए कि आपके जीवन में सुख समृद्धि की कमी नहीं रहती है। मान लीजिए कि आपका जो जन्म है वो गरीबी में हुआ है, गरीब परिवार में हुआ है, तो वो धीरे धीरे आपकी स्थिति को बेहतर करते चले जाते हैं। तो वृषभ राशि में जब जब शुक्र होंगे तो आपके जीवन में प्रोस्पेरिटी की कोई कमी नहीं रहती है।
अच्छा, चलिए वृषभ के अलावा दूसरी राशि कौन सी है?
दूसरी राशि है कविता जी तुला राशि। अगर आपकी कुंडली में शुक्र तुला राशि में बैठे हैं तो भी ये पंच महापुरुष राजयोग बनाते हैं, जिसको कहते हैं मालव्य नाम का पंच महापुरुष राजयोग।
हम्म। हम्म।
इस राजयोग में व्यक्ति को उच्च कोटि का उसका वैवाहिक जीवन रहता है, संतान सुख की कमी नहीं रहती है, यानी कि ऐसे व्यक्ति के पुत्र संतान भी होती है और पुत्री संतान भी होती है।
जी। हम्म।
जीवन ऐश्वर्यपूर्ण बीतता है, भोग विलासता, सुख सुविधाओं की, धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती है और ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा व्यापारी भी देखा गया है, क्योंकि जिनके शुक्र मजबूत होते हैं वो व्यापार में या कला जगत में बहुत अच्छा अपना नाम रोशन करते हैं। तो अगर आपकी कुंडली में भी शुक्र तुला राशि में बैठा है, केंद्र त्रिकोण में होकर बैठा है, तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि आपको जबरदस्त धन लाभ देगा और भाग्यशाली योग बना देगा ये, और किसी तरह की कोई परेशानी आपको नहीं रहती है।
चलिए, अब तक तो देखिए आपने जिन दो राशियों का जिक्र किया वो शुक्र की राशि है, आपकी तुला राशि हो गई और आपकी वृषभ वृषभ राशि हो गई। इसके अलावा तीसरी राशि कौन सी, मैं भी जानना चाहूंगी।
तीसरी राशि है मीन राशि है, जहां शुक्र उच्च के हो जाते हैं।
हम्म। अच्छा।
अब एग्जाम्पल ले लीजिए कि आपका मिथुन लग्न है और आपका शुक्र जो है दशम भाव में उच्च का होकर बैठा है, तो ये पंच महापुरुष राजयोग बनेगा।
हम्म।
ऐसा राजयोग आपको अखंड साम्राज्य राजयोग देता है, यानी कि आपके पास संपत्ति बहुत ज़बरदस्त होती है, आप अपनी कंपनी के, अपनी फैक्ट्री के, दुकान के मालिक होते हैं, यानी कि खुद की कंपनी चलाते हैं, बिजनेसमैन होते हैं। नौकरी अगर करते हैं तो जीवन में तीस वर्ष के बाद अपना खुद का व्यापार स्टैंड कर लेते हैं, बहुत जल्दी तरक्की करते हैं। ऐसे व्यक्ति के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां होती हैं और एक नहीं तीन तीन चार चार गाड़ी, तीन तीन चार चार बंगले होते हैं और उनका मान सम्मान जो है वो उच्च कोटि का होता है, यानी कि वर्ल्ड फेमस पर्सनैलिटीज़ होती हैं ऐसी।
जी।
हमने देखा है कि ऐसी बहुत सी पर्सनैलिटी फिल्म जगत में, पत्रकारिता जगत में है, कॉरपोरेट इंडस्ट्री में है, IT में है, जो कि बहुत अच्छा नाम रोशन कर रही है या अपना खुद का व्यवसाय कर रही हैं और जिनका नाम जो है वो बड़ा ज़बरदस्त आज की डेट में छाया हुआ है।
हम्म।
तो ये वो तीन राशि हैं, वृषभ राशि, तुला राशि और मीन राशि। अगर आपकी कुंडली में शुक्र इन तीन राशियों में है तो आपको जीवन में भोग विलासता को हासिल करने में, सुख समृद्धि पाने में, ऐश्वर्यपूर्ण जीवन जीने से कोई नहीं रोक सकता है।
और इसे ही कहते हैं ज्योतिष का गणन, गणित, ग्रहों का गणित। चलिए इसी के साथ मुझे और Mayank Sharma जी को दोनों को दीजिए इजाजत।
जी।
नमस्कार।